नमस्कार साथियों, मैं Manoj Sharma Banco career academy के अंतर्गत आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप लोगों के असीम स्नेह और प्रेम की वजह से आज बैंको परिवार दिन प्रतिदिन प्रगति की ओर अग्रसर है। तो आप सभी विद्यार्थी अपना प्रेम इसी प्रकार बनाए रखें और आपसे अनुरोध करता हूं आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम हिंदी व्याकरण के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण प्रकरण की शुरुआत करने जा रहे हैं और उस प्रकरण का नाम है आपका वाक्य। तो आज हम जिसके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों, उसका नाम क्या है आपका वाक्य। तो वाक्य है, उसके बारे में वाक्य किस प्रकार से बनता है, क्या अशुद्धियां होती है, कौन-कौन से वाक्य होते हैं, इन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो प्रकरण का जो नाम है वो आपका है वाक्य। वाक्य को अगर हम इंग्लिश की बात करते हैं तो इसे आप क्या कह सकते हो, सेंटेंस कहा जाता है। क्या कह सकते हैं आपका, सेंटेंस कह सकते हैं। अगर हम वाक्य शब्द के खंड करना चाहते हैं तो वाक्य जो शब्द है वो किससे बनता है आपका वाक। वाक के अंदर कौन सा प्रत्यय है आपका, ये प्रत्यय है। तो वाक शब्द के अंदर यह प्रत्यय लगाने से क्या बनता है आपका, वाक्य बनता है। जो वाक शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, वाक का मतलब होता है आपका वाणी। अगर हम बात करते हैं वाक है, वाक है इसका शाब्दिक अर्थ लेते हैं तो वाक का मतलब होता है वाणी। दोस्तों, दुनिया में सबसे बड़ी ताकत होती है तो वो ताकत किस में होती है आपकी वाणी में या आपके शब्दों में। तो शब्द ब्रह्म है, शब्द से परे कुछ भी नहीं है, जो कुछ भी है वो आपका इस वाणी में है। तभी तो कहा किसी ने कि ऐसी वाणी बोली मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए। तो वाणी है सबसे प्रभावशाली आपका हथियार है। एक कहावत है ना कि जो काम तलवार का घाव भर जाता है लेकिन वाणी का घाव कभी नहीं भरता। तो इंसान को हमेशा अपने शब्दों का प्रयोग है वो सोच समझकर करना चाहिए कि तलवार का घाव है वो भर सकता है, लेकिन किसी को अगर आपने शब्द कह दिए तो वो शब्द आपके वापस लौट कर नहीं आ सकते। जो काम आपका तलवार नहीं कर सकता, जैसे मान लो कलम की ताकत, दुनिया में सबसे पावरफुल किसकी ताकत होती है आपकी कलम की ताकत होती है।
या वाणी की ताकत होती है। वाणी से बड़े से बड़े क्या हो जाते हैं आपके महाभारत भी हो जाते हैं। जैसे दुर्योधन था और वो पांडवों के महल में गया तो वहां वो ऐसा बनाया हुआ था कि जहां पानी होता वहां दिखाई नहीं देता और जहां होता वहां दिखाई नहीं देता। तो अचानक दुर्योधन है वहां गिर जाता है और द्रौपदी है उसे देखकर हंसती है और कहती है अंधे की औलाद अंधी होती है। और यह बात दुर्योधन को चुभ जाती है और इसी कारण वो उसका चीरहरण करता है और वह किसमें परिणत हो जाता है आपका महाभारत में। इसलिए हमेशा अपने शब्दों को सोच समझकर ही प्रयोग करना चाहिए। तो वाक यानी क्या होता है आपका वाणी। और अगर कह दिया वाक प्लस ईश्वरी तो क्या बन जाएगा आपका वागीश्वरी। वाक प्लस ईश्वरी व्यंजन संधि है दोस्तों इसके अंदर, तो वाक प्लस ईश्वरी क्या बन जाएगा आपका वागीश्वरी बन जाएगा। और वागीश्वरी वाणी की देवी कौन है? मां सरस्वती। तो वाक प्लस ईश्वरी क्या बनता है आपका वागीश्वरी बन जाता है। और वाणी की देवी कौन सी है आपकी सरस्वती है। अगर इसी वाक में हम मैं लगाते हैं तो वाक प्लस मैं, तो व्यंजन संधि के अंदर पहला अक्षर अपने ही परिवार का क्या बनता है आपका पांचवा बनता है। तो वाक प्लस मैं क्या बनता है आपका वांगमय बन जाता है। तो वाक प्लस मय साथियों क्या बनता है आपका वांगमय बनता है। और वांगमय किसको कहा जाता है आपके साहित्य को कहा जाता है। वांगमय किसको कहते हैं आपका साहित्य को कहा जाता है। तो वाक प्लस मय क्या बनता है आपका वांगमय। और वांगमय यानी क्या होता है आपका साहित्य, लिटरेचर जिसको आप कहते हो। और वाक प्लस जाल, तो वाक प्लस जाल, तो व्यंजन संधि में पहला अक्षर अपने परिवार का क्या बनता है तीसरा बनता है। तो वाक प्लस जाल क्या बनता है आपका वाग जाल भी बनता है। तो इन शब्दों के अंदर कह सकते हो कि वाक्य शब्द है, इसके अंदर मूल शब्द क्या है आपका वाक, और वाक का मतलब होता है आपका वाणी। तो यहां वाक में क्या लगाते हैं ये प्रत्यय लगाते हैं तो आपका बन जाता है वाक्य। और वाक प्लस ईस वागीस, और वाक प्लस ईश्वरी क्या बन जाता है आपका वागीश्वरी। और वाक प्लस मय क्या बनता है वांगमय। और वाक प्लस जाल क्या होता है आपका वागजाल। तो दुनिया में वागजाल का मतलब होता है अपनी वाणी के प्रभाव से किसी को जाल में फंसाना। जैसे जाल होता है ना, तो वागजाल। तो दुनिया में सबसे पावरफुल क्या है आपकी ध्वनियां या शब्द है। तो यहां हमने जो चर्चा की है वो किसके बारे में की है, केवल आपके वाक शब्द के बारे में, कि इन सभी के अंदर आपका क्या है दोस्तों वाक है। तो इसका मतलब वाक आपका शब्द होता है, वो इंग्लिश का अलग होता है, वो वाक होता है, W A L K walk. Walk यानी क्या होता है आपका चलना होता है, वो हिंदी का नहीं है। डब्ल्यू ए एल के वॉक यानी क्या होता है आपका चलना होता है। और एक होता है वक, दोस्तों एक शब्द क्या होता है आपका? वक। वक का मतलब क्या होता है आपका? बगुला। वक यानी क्या होता है आपका? बगुला। और एक होता है बक, ये आपके युग्म शब्द है बक, यानी कोई कहते हैं तुम बको, तो बक का मतलब क्या आता है? अपनी बात को बोलना। तो वक भी होता है, बक भी होता है और आपका क्या होता है? बाक, वाक भी होता है। तो हम वाक्य शब्द है इसके बारे में हमने चर्चा की है किस प्रकार से आपका बना है और आप वाक से कौन-कौन से शब्द बनाए जा सकते हैं। तो दोस्तों वाक्य होता क्या है इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। वाक्य पढ़ने से पहले हम इसकी भूमिका बनाते हैं। जैसे मैंने कहा कि कै, ए, वो अपने आप में क्या है? ध्वनि है। तो आप अपने मुंह से जो कुछ उच्चारित करते हो वो आपकी क्या होती है? ध्वनि होती है। इस ध्वनि को जब लिख दिया जाए तो इस ध्वनि का लिखित रूप क्या कहलाता है? आपका वर्ण कहलाता है। दोस्तों ध्वनि और वर्ण में क्या अंतर है? तो जो वर्ण है ना, वो वर्ण आपका इसी ध्वनि का कौन सा रूप है? लिखित रूप है। ध्वनि के लिखित रूप को क्या कहा जाता है? आपका वर्ण कहा जाता है। फिर वर्णों से क्या बनते हैं साथियों? वर्णों से किसकी रचना होती है? आपकी शब्दों की रचना होती है। और वर्णों से क्या बनते हैं? आपके शब्द बनते हैं। और शब्दों से फिर क्या बनता है? आपका वाक्य बनता है। और वाक्य से फिर आपके अवतरण बनाए जा सकते हैं। और अवतरण में क्या आ जाते हैं? आपके गद्यांश या पद्यांश। बहुत सारे वाक्यों के सहयोग से आप क्या बनाते हो? अवतरण। और अवतरण किससे क्या बनते हैं? आपके गद्य या पद्य, गद्यांश या पद्यांश कह सकते हो। तो सबसे छोटी इकाई की बात करते हैं भाषा की, तो सबसे छोटी इकाई किसमें आती है? आपकी ध्वनि या वर्ण के रूप में आती है। दोस्तों यहां जो प्रश्न बनता है वो भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहा जाता है? यह प्रश्न अपने आप में थोड़ा सा विवाद का विषय भी है, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग दिया हुआ है। हम इसको विस्तार से समझने का प्रयास करते हैं कि आपका कभी कोई प्रश्न आए वो कभी गलत नहीं हो। दोस्तों कैसे दोस्तों ऐसा आ जाए, भाषा की बात करते हैं और भाषा है वो साथियों कितने प्रकार की होती है? आपकी दो प्रकार की होती है। कौन-कौन सी होती है? एक तो होती है आपकी मौखिक भाषा और एक होती है आपकी लिखित भाषा। भाषा के अगर हम स्वरूप की बात करते हैं तो भाषा के स्वरूप कितने होते हैं? आपके दो होते हैं। या तो हम विचारों को बोलकर प्रकट करते हैं मौखिक रूप से, या फिर आपके विचारों को क्या किया जाता है? लिखकर प्रकट किया जाता है। और लिखकर प्रकट करते हैं उसे क्या कहा जाता है? आपका लिखित भाषा कहा जाता है। मान्य सामान्यतः दो ही स्वरूप होते हैं, मौखिक और लिखित।
साथियों, तीसरा जो स्वरूप होता है वो होता है सांकेतिक भाषा, इशारों की भाषा। और सांकेतिक जो भाषा है या इशारों की भाषा है, इसको अभी तक क्या नहीं मिली है, मान्यता मिली नहीं है। संकेतों के माध्यम से भी क्या होती है आपकी भाषा। एग्जाम में जो प्रश्न आता है वो ये आया था, पूछा गया था कि मूल भाषा किसे कहते हैं। ध्यान रखना, जो मौखिक भाषा होती है इसे क्या कहा जाता है, इसे आपकी मूल भाषा भी कह सकते हैं। प्रश्न आया था एग्जाम के अंदर, भाषा का मूल स्वरूप क्या है। ऑप्शन में था मौखिक, लिखित, दोनों। ध्यान रखना दोस्तों, भाषा का मूल स्वरूप क्या होता है आपका, मौखिक होता है। ऐसा आ जाए भाषा का प्राथमिक स्वरूप क्या है, तो पहले हम बालक हैं, जैसे हम भाषाई कौशल पढ़ते हैं तो सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो सुनना क्या है, आपकी भाषा है मौखिक रूप से, तो आपको क्या कहते हैं, इसको प्राथमिक भाषा भी कहा जाता है। जो आप सुनते हो वो स्थायी होता है या अस्थायी होता है। तो जो सुनते हो दोस्तों वो आपका क्या होता है, अस्थायी होता है। सुनी हुई बात को झुठलाया जा सकता है, लेकिन लिखी हुई बात क्या होती है आपकी, स्थायी होती है। इसलिए लिखित भाषा को क्या कहा जाता है, स्थायी भाषा कहा जाता है। ऐसा आ जाए भाषा का स्थायी स्वरूप कौन सा है, तो क्या बन जाएगा आपका, लिखित बन जाएगा। और भाषा का मानक स्वरूप कौन सा है, तो मानक स्वरूप भी क्या होता है आपका, लिखित। ये भी एग्जाम में आया हुआ है। प्रश्न क्या था, भाषा का मानक स्वरूप कौन सा है, तो क्या हो जाएगा आपका, लिखित हो जाएगा। मौखिक भाषा को और क्या कह सकते हो आप, मौखिक भाषा के अंदर देखो ध्वनि है वो क्या है आपकी, मौखिक है, इसलिए इसे उच्चारित भाषा भी कह सकते हो। मौखिक को आप क्या कह सकते हो, उच्चारित भाषा भी कहा जा सकता है। तो कई नाम है दोस्तों इसके। मौखिक भाषा को आप मूल भाषा कह सकते हो, प्राथमिक भाषा कह सकते हो, इसे आप अस्थायी भाषा कह सकते हो, इसे आप उच्चारित भाषा कह सकते हो। दोस्तों लिखित भाषा को क्या कहा जाता है, स्थायी भाषा कह सकते हो, मानक कह सकते हो, इसके अलावा प्रमाणिक कह सकते हो, प्रामाणिक, इसे आपका प्रामाणिक भाषा भी कहा जाता है। तो जो आपके साथियों लिखित भाषा है इसको स्थायी भाषा, मानक भाषा या क्या कह सकते हो आपका प्रमाणिक भाषा कहा जाता है। वो प्रमाणिक है तो ये क्या हो जाएगी आपकी, अप्रमाणिक हो जाएगी। तो आपके नाम ध्यान रखने हैं कि मौखिक भाषा को मूल भाषा एग्जाम में आया हुआ है, प्राथमिक भाषा पूछा गया है और आपका मानक भाषा ये भी आपका आया हुआ है।
अब देखो यहां एग्जाम में प्रश्न क्या बनेगा कि प्रश्न आ जाए भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। अब कई किताबों में ध्वनि दे रखा है, कई जगह क्या दे रखा है आपका वर्ण दे रखा है। इस भ्रम को हम दूर कैसे करें, इसका देखो दोस्तों कारण है। एक बार किसी एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया गया था ध्वनि किसकी सबसे छोटी इकाई है, और ऑप्शन में क्या दिया हुआ था आपका भाषा दिया हुआ था, भाषा, शब्द, वाक्य। और उस प्रश्न के अकॉर्डिंग उसका उत्तर क्या होता आपका भाषा होता। तो फिर किताब वालों ने छापना शुरू कर दिया भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है आपकी ध्वनि होती है। दोस्तों ये प्रश्न डिपेंड करता है आपको एग्जामिनर क्या पूछता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। जैसा गाल वैसा तमाचा, जैसा आपको प्रश्न आए उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या देना है, उत्तर देना है। अगर मान लो ऐसा आ जाए, आपका प्रश्न क्या है, भाषा की सबसे छोटी इकाई। अगर मान लो इसके साथ जोड़ दिया जाए भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई, इस प्रश्न के साथ अगर इनमें से कोई शब्द आ गया, प्रश्न क्या बन गया, मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई, मूल भाषा की सबसे छोटी इकाई, प्राथमिक भाषा की सबसे छोटी इकाई, अस्थायी भाषा की सबसे छोटी इकाई और उच्चारित भाषा की सबसे छोटी इकाई। दोस्तों अगर इनमें से कोई शब्द इस प्रश्न के साथ जुड़ जाता है, क्या है, मौखिक, मूल, प्राथमिक, अस्थायी, उच्चारित, अप्रमाणिक, इनमें से कोई शब्द जुड़ जाए भाषा की सबसे छोटी इकाई, ऐसी कंडीशन में आपका उत्तर क्या होगा, ध्वनि होगा। ऐसी कंडीशन में आपको क्या स्वीकार करना है, ध्वनि स्वीकार करना है। ठीक है दोस्तों, कब, जब आपका इनमें से कोई आई, मौखिक, मूल, प्राथमिक, अस्थायी, उच्चारित भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ध्वनि। अगर मान लो इसी प्रश्न के साथ जोड़ दिया जाए लिखित भाषा, स्थायी भाषा, मानक या प्रमाणिक भाषा की सबसे छोटी इकाई, इनके साथ आ जाए लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई, स्थायी भाषा की सबसे छोटी इकाई, मानक भाषा की सबसे छोटी इकाई, प्रामाणिक भाषा की सबसे छोटी इकाई, ऐसी कंडीशन के अंदर जो आपका उत्तर है वो फिर ध्वनि नहीं रहेगा, फिर क्या रहेगा आपका वर्ण। इसका मतलब साथियों जैसा प्रश्न आए उसी के अकॉर्डिंग क्या देना है आपको, उत्तर देना है। प्रश्न के साथ अगर इनमें से कोई शब्द आए तब तो क्या मानोगे आप, ध्वनि, और इनमें से कोई शब्द आए तो क्या मानोगे आपका, वर्ण मानोगे। और सीधा प्रश्न आ जाए, अगर मान लो दोनों में से कोई भी नहीं आए और सीधा आपको दे दे भाषा की सबसे छोटी इकाई, सीधा आ गया, सीधा आ जाए भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन के अंदर फिर क्या करोगे? ऐसी कंडीशन के अंदर साथियों पहला उत्तर है वो आपका क्या होना चाहिए? वर्ण होना चाहिए। क्योंकि भाषा कब बनती है? जब उसके अंदर साहित्य लिखे जाते हैं, जब बोली विस्तार को प्राप्त करती है तभी क्या बनती है आपकी भाषा बनती। कहावत है ना कि पांच कोस पर पानी बदले, सात कोस पर वाणी। तो बोली जब विस्तार को प्राप्त करती है तो क्या बन जाती है आपकी भाषा। इसलिए पहला उत्तर क्या होगा आपका? वर्ण होगा। और दोस्तों वर्ण अगर ऑप्शन में नहीं आए तो आप दूसरा उत्तर क्या कर सकते हो, इसके अंदर ध्वनि कर सकते हो। दोनों ही चीजें आएगी, वर्ण भी आ सकता है और ध्वनि भी आ सकता है, लेकिन पहली प्राथमिकता क्या रहेगी आपकी? वर्ण रहेगी। वर्ण नहीं आएगा तब क्या होगी आपकी? ध्वनि माना जाएगा। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है, इसका उत्तर क्या होगा? ध्वनि। अगर मान लो दोस्तों इस प्रश्न को चेंज कर दिया जाए, इसके स्थान पर यह बन गया अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई। अर्थ के आधार पर प्रश्न आ गया, अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो फिर आपका उत्तर क्या नहीं होगा दोस्तों? वर्ण नहीं होगा। फिर क्या करना पड़ेगा आपको? शब्द करना पड़ेगा। तो अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है आपकी? शब्द होती है। प्रश्न आ जाए अर्थ के आधार पर, क्योंकि प्रत्येक शब्द है वो अपना क्या देता है? अर्थ देता है। जैसे मैंने कहा पंखा, पंखा अर्थ देता है, हवा देने वाली वस्तु है। जैसे मैंने कहा टॉर्च, खिड़की, कुर्सी, आम, गाय, तो प्रत्येक शब्द है उसका कोई ना कोई क्या होता है आपका अर्थ होता है। तो अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है आपकी? शब्द। अगर मान लो प्रश्न घुमा दिया जाए और प्रश्न ऐसा आ जाए पूर्णता के आधार पर या अभिव्यक्ति के आधार पर, पूर्णता या अभिव्यक्ति के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो दोस्तों फिर आपको क्या नहीं करना है, न तो वर्ण करना है न आपका शब्द करना है। प्रश्न क्या है? पूर्णता या अभिव्यक्ति के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई, तब आपका उत्तर क्या होगा? आपका वाक्य होगा। पूर्णता या अभिव्यक्ति के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई है वो क्या रहेगा आपका? वाक्य रहेगा। तो प्रश्न अनेक है दोस्तों, जैसा प्रश्न वैसा ही आपको उत्तर करना है। आगे से आपको इस बारे में कंफ्यूज नहीं होना है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई किसको माने, ध्वनि को माने, वर्ण को माने, शब्द को माने, अक्षर को माने। तो जैसा प्रश्न आए उसी के अकॉर्डिंग क्या होगा आपका आंसर माना जाएगा। क्योंकि देखो वाक्य को क्यों मानते हैं? पढ़ रहे हैं ना वाक्य, तो प्रश्न आ जाए पूर्णता के माध्यम से, पूर्णता के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होगी? वाक्य। कारण है देखो, शब्द अर्थ देता है लेकिन शब्द पूर्ण अर्थ नहीं देता। शब्द अर्थ देता है लेकिन पूर्ण अर्थ नहीं देता। कैसे? मैंने यहां लिखा कमल, अब बताओ कमल क्या है? आप बताओ, कोई पूछ ले कमल क्या है। कमल अर्थ तो दे रहा है लेकिन इस अर्थ में क्या नहीं है, आपकी पूर्णता नहीं है। कमल फूल है या लड़का, इसको आप डिफाइन नहीं कर पाओगे। ये डिफाइन कब होगा? मैंने कह दिया कमल, तो क्या मैं अपने विचार आप तक अभिव्यक्त कर पा रहा हूं क्या? नहीं दोस्तों। क्या इस कमल शब्द के अंदर पूर्णता है क्या? नहीं। अगर मैंने कहा कमल खिल रहा है, कमल खिल रहा है, तब तो क्या हो गया आपका फूल। और कमल खेल रहा है, इसका मतलब कमल क्या है आपका लड़का। कमल फूल है या लड़का, ये मेरे विचार आप तक अभिव्यक्त कैसे हुई? जब मैंने क्या लिखा, आपका वाक्य लिखा। तो ध्यान रखना है, भाषा की पूर्णता या अभिव्यक्ति के आधार पर सबसे छोटी इकाई क्या होती है आपकी वाक्य। तो पढ़ क्या रहे हैं दोस्तों आपका वाक्य। तो इसका क्या एक प्रश्न और बन जाएगा, देखो क्या बनेगा, पूर्णता या अभिव्यक्ति के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई, ये भी ध्यान रखना। पूर्णता कह दो या अभिव्यक्ति कह दो, पूर्णता, अभिव्यक्ति या व्याकरणिक दृष्टिकोण के आधार पर, पूर्णता, अभिव्यक्ति या व्याकरणिक दृष्टिकोण के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होता है आपका वाक्य होता है। तो ये प्रश्न अलग-अलग है, तो हमने चर्चा किसके बारे में की है, आपकी वाक्य के बारे में की है। तो पूर्णता, अभिव्यक्ति या व्याकरणिक दृष्टिकोण के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई है वो क्या होती है आपकी वाक्य होती है। दोस्तों अगर हम बात करना चाहें, क्या प्रत्येक ध्वनि से, ध्वनि को हम लिख देते हैं तो क्या बन जाता है आपका वर्ण बन जाता है। ध्वनि को अगर हम लिख देते हैं तो क्या बन जाएगा आपका वर्ण बन जाएगा। वर्ण का ही समानार्थी होता है अक्षर। वर्ण और अक्षर क्या होते हैं आपके समानार्थी होते हैं। अक्षरों के बारे में मिलता है कि अक्सर वो ध्वनियां होती है जिनका उच्चारण एक वायु के प्रवाह के साथ किया जाए, लेकिन वो गलत है दोस्तों। अक्षर और वर्ण दोनों क्या होते हैं आपका एक समान होते हैं। ए यानी नहीं, क्षर का मतलब होता है खंड करना, जिसका खंड नहीं किया जाए वो क्या कहलाता है आपका अक्षर। और शब्द क्या होते हैं आपके पद। शब्द और पद दोनों क्या होते हैं आपके समान होते हैं। फिर शब्दों से क्या बनते हैं आपके वाक्य। क्या हर किसी शब्द से आप चाहे जैसे व्यवस्थित करके वाक्य बना सकते हो क्या? जो वाक्य प्रकरण है इसकी परिभाषा एग्जाम में आई हुई है। वाक्य होता है, शब्दों का समूह है, पदों का समूह है, शब्दों का सार्थक समूह है या शब्दों का सार्थक और व्यवस्थित समूह है। तो वाक्य की परिभाषा क्या होती है दोस्तों, इसके बारे में चर्चा करते हैं। वाक्य कहते किसको है दोस्तों? वाक्य कहते किसको है दोस्तों? ये परिभाषा अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। शब्दों या शब्दों या पदों का, शब्दों या पदों का सार्थक व्यवस्थित समूह है। शब्दों या पदों का सार्थक व्यवस्थित समूह है, क्या कहलाता है आपका? वाक्य कहलाता है। साथियों ये परिभाषा है वो एग्जाम की दृष्टि से आपकी इंपॉर्टेंट है, पूछी गई है। शब्द को चाहे जैसे आप बनाकर क्या नहीं बना सकते, वाक्य नहीं बना सकते। मैंने आपके सामने तीन शब्द लिखे, एक तो है आपका क्रिकेट, एक लिख दिया राहुल और एक लिख दिया आपका खेलना। क्या इन तीनों शब्दों से आप वाक्य की रचना कर सकते हो क्या? इनसे देखो, क्रिकेट, राहुल, खेलना, क्या इनसे वाक्य बन सकता है? नहीं दोस्तों, बन सकता है, लेकिन देखो आप बनाओगे क्रिकेट राहुल खेलता है, वाक्य बन जाएगा? नहीं बनेगा। खेलता राहुल क्रिकेट है तो भी आपका वाक्य नहीं बनेगा। राहुल खेलता क्रिकेट है तो भी आपका वाक्य नहीं बनेगा। इसका मतलब वाक्य बनाने के लिए जो शब्द है या जो पद है वो कैसे होने चाहिए? व्यवस्थित होने चाहिए। और क्या निकलना चाहिए? आपका अर्थ निकलना चाहिए। इसका मतलब वाक्य बनाने के लिए दो चीजें जरूरी है मुख्यतः, सार्थकता और आपका व्यवस्थितता। तो इसका वाक्य क्या बनेगा आपका? राहुल क्रिकेट खेलता है। राहुल क्रिकेट खेलता है। कहने का मतलब दोस्तों वाक्य बनाने के लिए आपको कर्ता है, कर्म है, क्रिया है, इनका पता होना चाहिए कि राहुल है वो क्या है आपका कर्ता, क्रिकेट क्या है कर्म, और खेलना क्या है आपकी क्रिया। तो कर्ता, कर्म, क्रिया, इन वाक्यों में जो कर्म है, जो कारक है, उनका कर्म क्या होना चाहिए आपका निर्धारित होना चाहिए। ये चीजें आपके वाक्य शुद्धिकरण के अंदर भी आ सकती है। देखो मैंने यहां दो शब्द लिखे, एक तो लिखा शब्दों और एक लिखा पदों। इन दोनों में सुटेबल कौन सा है? ऐसा आ जाए निम्न में से वाक्य के बारे में कि शब्दों का सार्थक व्यवस्थित समूह है, पदों का व्यवस्थित समूह, तो सही, पदों का सार्थक व्यवस्थित समूह है, ज्यादा सही कौन सा होगा? देखो अंतर है दोस्तों, शब्द और पद में क्या अंतर होता है। यहां क्रिकेट एक क्या है? शब्द है, राहुल भी क्या है? शब्द है। खेलना भी क्या है? शब्द है। देखो, जब अलग अलग रहते हैं ना, जब शब्द अलग अलग रहते हैं तब तो क्या कहलाते हैं? शब्द कहलाते हैं। और शब्दों से किसकी रचना बना देते हैं? वाक्य की। तो वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ये क्या कहा जाता है? पद कहा जाता है। तो पद क्या होते हैं दोस्तों? लिखना चाहो लिख लो। पद किसे कहते हैं? पद और शब्द में यह अंतर है कि अलग अलग होने पर तो क्या कहलाएंगे? शब्द कहलाएंगे। और पद किसे कहते हैं? वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ही, वाक्य में, यह भी आया हुआ एग्जाम में, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ही, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ही पद कहा जाता है। वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ही क्या कहा जाता है? आपका पद कहा जाता है। इसका मतलब यहां राहुल है वो शब्द नहीं है, यहां राहुल क्या है? आपका पद है। यहां क्रिकेट शब्द नहीं है, क्रिकेट क्या है? आपका पद है। खेलना क्या है? आपका पद है। तो अलग अलग हैं तब तो क्या कहलाएंगे? आपके शब्द। और उन्हीं शब्दों को जब वाक्य में प्रयुक्त किया जाए तो वही शब्द क्या कहलाते हैं? आपके पद कहलाते हैं। दोस्तों एक टॉपिक आता है आपका पद परिचय। अब ऐसा आ गया कि राहुल जो पद है इसका क्या देना है? आपका परिचय देना है। परिचय का मतलब क्या होता है? आपका इंट्रोडक्शन। जैसे कहे ना आपको आपका परिचय देना है तो आप क्या बताते हो? आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, गांव, है ना, तो ये आपका परिचय होता है। तो यहां राहुल शब्द है, इसका परिचय क्या बताऊं? यहां परिचय का मतलब जानकारी। क्या पढ़ रहे हैं आपकी? हिंदी व्याकरण। तो हिंदी व्याकरण में राहुल शब्द है वो किस किस से अटैच होता है उसकी जानकारी। अब राहुल है, बताओ संज्ञा है, क्या है आपकी? राहुल शब्द है वो क्या है आपकी? संज्ञा है, नाउन है। कौन सी संज्ञा है आपका? व्यक्तिवाचक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। राहुल है यहां पर एकला है तो वचन कौन सा हो गया आपका? एक वचन है। लिंग की बात करते हैं तो राहुल का जेंडर कौन सा है आपका? पुल्लिंग है। यहां राहुल किसके रूप में आ रहा है? एज ए सब्जेक्ट के रूप में आ रहा है, तो क्या हो जाएगा आपका? कर्ता। और कर्ता किसका है? कौन सी क्रिया का? खेलना जो क्रिया है उसका क्या है आपका? कर्ता है। तो राहुल के बारे में आपने जो जानकारी दी कि राहुल संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, वचन बहु एक वचन, लिंग पुल्लिंग, कर्ता कारक है और खेलना क्रिया का कर्ता है। तो ये जो जानकारी दी है वो इसका क्या कहलाएगा? आपका पद परिचय कहलाएगा। तो वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को ही क्या कहा जाता है? आपका पद कहा जाता है। तो पद और वाक्य दोनों अलग अलग नहीं होते हैं, दोनों एक ही होते हैं, शब्द और पद। तो अंतर है क्या बनेगा आपका? पदों का सार्थक व्यवस्थित समूह क्या कहलाता है? आपका वाक्य कहलाता है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि वाक्य को बनाने के लिए बहुत सारी चीजें काम में आती हैं। एक वाक्य बनाने के लिए बहुत सारी चीजें काम आती है, बहुत सारे देखने पड़ते हैं कि एक आकांक्षा है, योग्यता है, तात्पर्य है, सन्निधि है, अन्विति है, ये सारी चीजें आपकी विराम चिन्ह है, पदक्रम है, इनका प्रयोग होना चाहिए। अगर आपको शुद्ध वाक्य लेखन के लिए, अगर वाक्य है वो क्या होना चाहिए, सार्थक और व्यवस्थित होना चाहिए। शुद्ध वाक्य के लिए आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना चाहिए। शुद्ध वाक्य के लिए कि वाक्य को शुद्ध करना है तो कई प्रकार की चीजें आ सकती हैं। जैसे दोस्तों क्या क्या आ सकता है, जैसे मान लो आकांक्षा है, या ऐसा कह सकते हो वाक्य है, इसकी विशेषता कह सकते हो ना। वाक्य की विशेषता की बात करते हैं तो क्या-क्या चीजें नहीं होनी चाहिए, क्या-क्या होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों वाक्य के अंदर क्या होनी चाहिए, आकांक्षा नहीं होनी चाहिए एक तो। आकांक्षा के अलावा आपकी योग्यता, योग्यता के अलावा आपका सन्निधि, तात्पर्य, अन्वय, पदक्रम, कई चीजें होती है। इनके साथ जैसे आपका विराम संबंधी है, इसके अलावा आपका विराम चिन्ह है ना, इसके अलावा मान लो आपका विराम चिन्ह का सही प्रयोग होना चाहिए, कारक है, ये सभी अगर आपके सही तरीके से व्यवस्थित है तो ही आपका क्या कहलाएगा, आपका वाक्य कहलाएगा। तो वाक्य की विशेषताएं क्या-क्या होती है दोस्तों, वाक्य की विशेषताएं क्या-क्या है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि शुद्ध वाक्य में कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए। देखो सार्थक और व्यवस्थित तो होना चाहिए, और सार्थक और व्यवस्थित के साथ-साथ क्या-क्या जरूरी है दोस्तों वाक्य के अंदर। सबसे पहली है कि वाक्य में कोई आकांक्षा शेष नहीं रहनी चाहिए, वाक्य में कोई आकांक्षा शेष न रहे, यानी वाक्य के अंदर आकांक्षा अगर शेष है तो वो क्या नहीं कहलाएगा, आपका वाक्य नहीं कहलाएगा। कैसे दोस्तों, मैंने अगर आपका सेंटेंस लिख दिया खाती है, अब खाती है लिखा, अब इस खाती है से आप क्या समझोगे बताओ, खाती है क्या है, अब वो क्या खाती है क्लियर नहीं है। खाती है बड़ा एक जाति भी होती है, तो यहां खाती है सब तो लिख दिया आपने, लेकिन इसके अंदर क्या रह रही है, आपकी आकांक्षा शेष रह रही है, तो ये अपने आप में क्या नहीं है, आपकी वाक्य नहीं है। जैसे मैंने कहा मैदान में चल रहे हैं, मैदान में चर रहे हैं, मैदान में चर रहे हैं। अब मैदान में चर रहे हैं, सेंटेंस लिख रहे हो आप, है ना, अधिकरण कारक है, क्रिया है, लेकिन मैदान में चर क्या रहे हैं? इसका मतलब अगर किसी सेंटेंस के अंदर कोई क्या रह जाए, आपकी आकांक्षा शेष रह जाए, तो आकांक्षा शेष होती है तो वो क्या नहीं कहलाता है आपका, वाक्य नहीं कहलाता है। इसका मतलब वाक्य के अंदर किसी प्रकार की कोई क्या नहीं रहनी चाहिए, आपकी आकांक्षा शेष नहीं रहनी चाहिए। आकांक्षा शेष है इसका मतलब वो क्या नहीं है आपका, वाक्य नहीं है। तो वाक्य में सार्थक और व्यवस्थितता के साथ क्या क्या होना चाहिए, आकांक्षा शेष नहीं रहनी चाहिए। जैसे मान लो दोस्तों, दूसरा क्या है दोस्तों आपका, योग्यता। योग्यता का मतलब क्या होता है दोस्तों, वाक्य है वो आपका तर्क सम्मत होना चाहिए, है ना। उसमें जैसे मैंने कहा मोहन कुदाल से खेत जोत रहा है, मोहन कुदाल से खेत जोत रहा है, मोहन कुदाल से खेत जोत रहा है। दोस्तों ये अपने आप में वाक्य तो है, मोहन कुदाल से खेत जोत रहा है, ये अपने आप में वाक्य तो है, लेकिन वाक्य है वो तर्क सम्मत नहीं है, योग्य नहीं है, तो इसे भी हम क्या नहीं मानेंगे, आपका वाक्य की श्रेणी के अंदर शामिल है नहीं करेंगे। तो वाक्य होने के साथ उसमें क्या होनी चाहिए, आपकी योग्यता भी होनी चाहिए। तो वाक्य है मोहन कुदाल से खेत जो रहा है, इसके अंदर क्या नहीं है आपका, योग्यता नहीं है। दोस्तों यहां गलती क्या है, क्योंकि जैसे आपका एक दोष होता है, कौन सा, अनुपयुक्त शब्द दोष। कौन सा दोष होता है आपका, अनुपयुक्त शब्द दोष। तो जहां वाक्य में जिस पद की क्या नहीं है, आवश्यकता नहीं है, उसका हमने प्रयोग कर दिया तो वो कौन सा दोष होता है आपका, अनुपयुक्त। जैसे मैंने कह दिया देश भर में दीपावली का उत्सव मनाया गया, वाक्य तो है लेकिन गलत है, दीपावली का उत्सव नहीं होता है, दीपावली का क्या होता है, त्योहार होता है, तो वो गलत हो जाएगा। जैसे मैंने कहा साथियों आपका बंदूक एक शस्त्र है, वाक्य तो है लेकिन वाक्य कैसा है आपका, गलत, क्योंकि बंदूक शस्त्र नहीं है, बंदूक क्या है आपका, अस्त्र है। तो कहने का मतलब खेत जोतते हैं वो कुदाल से नहीं जोतते हैं, किससे जोतते हैं आपका, हल से जोतते हैं। तो वाक्य है वो आपका नियम परंपराओं तथ्यों के आधार पर क्या होना चाहिए आपका, सही होना चाहिए, तभी आपका क्या होगा, वाक्य होगा। इसके अलावा अगर मान लो कोई सेंटेंस है वो आपके सार्वभौमिक होते हैं ना, जैसे यूनिवर्सल ट्रुथ, तो सार्वभौमिकता है वो भी वाक्य की क्या है आपकी विशेषता है। सार्वभौमिकता है वो भी वाक्य की क्या है दोस्तों आपकी विशेषता है। अगर कोई सत्य है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है तो उसमें क्या नहीं होना चाहिए आपका, चेंज नहीं होना चाहिए। कैसे दोस्तों, जैसे मैंने कहा पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, अगर आपने लिख दिया कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है तो वाक्य तो है लेकिन शुद्ध नहीं है। क्यों? ये यूनिवर्सल ट्रुथ जो चीजें होती है वो हमेशा क्या रहती है, शाश्वत रहती है। जैसे मान लो आप कहते हो सूर्य पूर्व में उदय होता है, पश्चिम में अस्त होता है। अगर आप लिखते हैं सूर्य पश्चिम में उदय होता है तो ये सेंटेंस भी क्या है दोस्तों आपका गलत है, क्योंकि आप सार्वभौमिकता पर क्या उठा रहे हो, प्रश्न चिन्ह उठा रहे हो, तो ऐसे वाक्यों भी क्या नहीं मानते हैं, आपके वाक्य की सृष्टि से नहीं आएंगे। दोस्तों नेक्स्ट क्या है आपका, सन्निधि। सन्निधि का मतलब क्या होता है, निकटता। सन्निधि का मतलब क्या होता है आपका, निकटता होता है। अब वाक्य में क्या होनी चाहिए, निकटता भी होनी चाहिए। निकटता मतलब अगर आप किसी शब्द को लिखते हो, पदों को लिखते हो, तो उनके अंदर एक बराबर दूरी होनी चाहिए। दूरी बराबर नहीं है, इसका मतलब कौन सा दोष है आपका, निकटता दोष है। जैसे मैंने लिख-, मुझे लिख-, मुझे लिखना था आकांक्षा गोलगप्पे खा रही है। क्या लिखना था दोस्तों, आकांक्षा गोलगप्पे खा रही है। अब मैंने पहले क्या लिख दिया, आकांक्षा, फिर कई देर बोला नहीं, आकांक्षा लिखकर रह गया, फिर डैश डैश आ गया, कई देर रुक गया, फिर लिख दिया गोलगप्पे, फिर वापस रुक गया, खा रही है। आकांक्षा गोलगप्पे खा रही है। दोस्तों यहां कौन सा दोष है आपका, निकटता संबंधी दोष है। क्यों? यहां सन्निधि का क्या है, अभाव है। आप किसी विषय वस्तु को बोलते हो तो उनका एक बोलने का लहजा होता है और बोलने का एक तरीका होता है और एक शब्द है वो आपका सिस्टमेटिक तरीके से चलता है। तो आकांक्षा गोलगप्पे खा रही है तब तो सही है, लेकिन आपने एक शब्द बोला, कई देर, इसके दो मिनट बाद में दूसरा शब्द बोला, फिर आपका तीसरा बोला, इसका मतलब यहां वाक्य में समीपता नहीं है, सन्निधि नहीं है, निकटता नहीं है। तात्पर्य का मतलब क्या होता है दोस्तों, कोई भी वाक्य है वो देश काल वातावरण, देश काल वातावरण स्थिति आदि के साथ क्या होना चाहिए, मेल भी होना चाहिए। तात्पर्य का मतलब होता है दोस्तों, अगर किसी वाक्य का देश काल वातावरण इनके साथ क्या नहीं है आपका, मेल नहीं है, इनके साथ क्या नहीं है आपका, मेल नहीं है, तो भी क्या होगा आपका, वाक्य नहीं होगा। तो देश काल वातावरण, जैसे मान लो आपके शब्द होते हैं कौन से, जैसे ऐसे शब्द, जैसे साथियों आपके अनेकार्थक शब्द होते हैं। अनेकार्थक शब्द है उसके एक से अधिक क्या होते हैं आपके अर्थ होते हैं। अनेकार्थक शब्दों के क्या होते हैं आपके एक से अधिक क्या होते हैं आपके अर्थ होते हैं। तो वहां भी वो जरूरी होते हैं कि वाक्य में एक से अधिक जो शब्द हैं उनके जो अर्थ होते हैं वो आपको, जैसे मान लो आपका शब्द है सेंधव, शब्द क्या है दोस्तों आपका सेंधव। अब सेंधव जो होता है दोस्तों, सेंधव आपका क्या है, अनेकार्थी शब्द है। सेंधव का मतलब होता है घोड़ा भी होता है और सेंधव आपका नमक भी होता है, सिंधु प्रदेश का ना। तो सेंधव आपका जो सेंधा नमक बोलते हैं ना, सेंधव एक आपका क्या है, नमक भी है। अब मान लो आपने युद्ध के मैदान में हो, है ना, युद्ध लड़ने जाना है और आपने अपने गुप्तचर से कहा कि सेंधव लाओ। अब सेंधव का मतलब क्या होता है, घोड़ा भी होता है, नमक भी आता है। उस समय अगला नमक लेके आ गया, तो वहां मंगाया क्या था आपने, घोड़ा, और क्या लेकर आ गया आपका नमक। जैसे मान लो सेंधव का मतलब क्या होता है, और नमक भी होता है। आप खाना खा रहे हो और अपने सहयोगी से कहा कि यार थोड़ा सेंधव लेके आओ, जाओ सेंधव लेके आओ। अगला नमक नहीं समझता है, वो क्या लेकर आ गया उसके स्थान पर आपका घोड़ा लेकर आ गया, लो सेंधव। अब इसका मतलब देश काल वातावरण स्थिति के अकॉर्डिंग आप जिस स्थिति में हो उसके साथ वो वाक्य मैच भी करना चाहिए। जैसे मान लो कर है, कर का मतलब हाथ भी होता है, टैक्स भी होता है। अब मान लो किसी का आप हाथ पकड़ना चाहते हो, है ना, कोई लटक रहा है, मुश्किल में पड़ा हुआ है, आप कहते हो कर दो, अब वो क्या करेगा, जेब से पैसे निकालेगा। अब वहां वो क्या हो गई, आपकी स्थिति गलत हो गई। कर का मतलब क्या होता है, हाथ भी होता है, टैक्स भी होता है, सूंड भी होता है। तो जिस स्थिति के अंदर आपका सब प्रयोग किया जाए वहां पर वही अर्थ निकलना चाहिए। तो इसका मतलब तात्पर्य है वो भी होना जरूरी चाहिए। बिना तात्पर्य के अर्थ है, वाक्य है, वो क्या नहीं होगा आपका, संगत नहीं होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्या है आपका अन्वय। अन्वय का मतलब होता है दोस्तों कर्म में आना। वाक्य के अंदर कर्ता, क्रिया, इनका कर्म का आपस में क्या रहता है, संबंध होता है। अगर किसी वाक्य के अंदर कर्ता, क्रिया, कर्म इनका क्या नहीं है आपका, संबंध नहीं है, तो वहां वाक्य में क्या होगा, अन्विति दोष। जैसे मैंने कहा राहुल गोलगप्पे खाती है, राहुल गोलगप्पे खाती है। दोस्तों यहां राहुल क्या है, पुल्लिंग है, खाती क्या है, स्त्रीलिंग है। तो यहां वाक्य के अंदर आपने क्रिया का संबंध किससे स्थापित नहीं किया, कर्ता से स्थापित नहीं किया। तो राहुल गोलगप्पे खाता है होना चाहिए, तो आपने क्या लिख दिया, खाती होना। तो वाक्य के अंदर क्रियाओं का जो संबंध है वो कर्ता के साथ, कर्म के साथ, या किसी न किसी पद के साथ, या क्रिया स्वतंत्र रूप में है। हमने पढ़ा है वाच्य, तो वाच्य में पता लगता है क्रिया किसके अकॉर्डिंग आती है, तो कर्ता के अकॉर्डिंग आएगी या कर्म के अकॉर्डिंग आएगी, या क्रिया आपकी क्या रहती है, स्वतंत्र रहती है। तो कहने का मतलब वाक्य में कर्ता क्रिया इनका आपस में क्या होना चाहिए, संबंध होना चाहिए। बच गया कौन सा आपका पदक्रम।
और आपका सार्वभौमिकता हो गया विराम चिन्ह और आपका कारक। तो हम आगे करेंगे, सार्वभौमिकता मतलब होता है यूनिवर्सल ट्रूथ, यानी जो आपके शाश्वत सत्य है। मैंने कहा सूर्य पूर्व में उदय होता है तो पूर्व में, अब हिमालय कहां है आपका? उत्तर में, और आपने दिया हिमालय भारत के दक्षिण में है, तो वाक्य तो है लेकिन कैसा है आपका? सार्वभौमिक दृष्टि से क्या है आपका? अशुद्ध है। तो ऐसे वाक्य हिमालय भारत के दक्षिण में है तो सार्वभौमिक रूप से क्या हो जाएगा आपका? अशुद्ध हो जाएगा। बच गया कौन सा दोस्तों आपका? एक तो आपका अन्वय संबंधी नहीं पदक्रम संबंधी, एक आपका कारक संबंधी और एक आपका विराम चिन्ह संबंधी अशुद्ध। इनके बारे में चर्चा करते हैं कि कारक संबंधी क्या होता है, पदक्रम संबंधी क्या होता है। दोस्तों पदक्रम क्रम संबंधी भी होता है, पद पद संबंधी अशुद्धि भी होती है। क्या होती है आपकी? पद संबंधी भी अशुद्धि होती है। अब पद संबंधी क्या होती है दोस्तों आपकी? पद संबंधी के अंदर दो बातें आती हैं। एक तो आता है आपका पदक्रम संबंधी और एक आता है आपका पदक्रम संबंधी और एक आती है आपकी पद संबंधी। पद संबंधी दोस्तों पद संबंधी में क्या आता है? जैसे मान लो पद है, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को क्या कहा जाता है आपका? पद कहा जाता है। तो पद संबंधी में क्या अशुद्धि आ सकती है? जैसे मान लो आपकी संज्ञा संबंधी अशुद्धि है, सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है, विशेषण संबंधी अशुद्धि है। जैसे मान लो सर्वनाम के अंदर मैं तेरे को कुछ कहना चाहते हूं, ये सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है। तो मैं तेरे को नहीं होता है, मैं तुझे कुछ कहना चाहता हूं, तो ये आपका सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है। क्रिया संबंधी अशुद्धि आ सकती है, क्रिया संबंधी आ सकती है। तो और कई अशुद्धियां आती है वो पद संबंधी के अंदर आ जाएगी आपकी। पदक्रम में क्या होता है कि शब्दों का क्रम है वो आगे पीछे होता है, है ना। तो शब्दों का क्रम सही नहीं है तो क्या हो जाएगी आपकी पदक्रम संबंधी अशुद्धि हो जाएगी। जैसे मान लो दोस्तों आपका मैंने कहा पदक्रम, बच्चे को धोकर गाजर खिलाओ, बच्चे को धोकर गाजर खिलाओ। अब यहां दोस्तों इस वाक्य में क्या है आपकी पदक्रम संबंधी अशुद्धि है। धोना किसको था? गाजर को धोना था। धो किसको दिया? बच्चे को। तो यहां शब्दों का क्रम है वो क्या नहीं है आपका, व्यवस्थित नहीं है। बाकी देखो संज्ञा संबंधी, सर्वनाम संबंधी, क्रिया संबंधी, पदक्रम संबंधी, इनके बारे में है ना विस्तार से पढ़ेंगे जब कब पढ़ेंगे आपका टॉपिक आएगा वाक्य शुद्धिकरण। तो हम सभी के बारे में अलग अलग पढ़ेंगे। सर्वनाम संबंधी शुद्धि क्या होती है, कारक संबंधी क्या होती है, तो वहां इनका विस्तार से अध्ययन किया जाएगा। यहां तो केवल हम थोड़ी जानकारी इसलिए ले रहे हैं कि वाक्य के अंदर शब्दों का सार्थक और व्यवस्थित समूह के साथ साथ कौन कौन सी विशेषताएं हैं जो आपके वाक्य के लिए जरूरी होती है। तो सही क्या बनेगा?
गाजर धोकर बच्चे को खिलाओ, यह सही बनना चाहिए था, लेकिन क्या लिख दिया आपने। इसके अलावा विराम चिन्ह संबंधी भी आपको ध्यान रखना है एग्जाम के अंदर कि विराम चिन्ह का भी क्या होना चाहिए, आपका सही प्रयोग होना चाहिए। जैसे आप लिख दिया रोको मत जाने दो, इसका अर्थ अलग हो गया, और आपने रोको मत जाने दो, इसका अर्थ क्या हो गया आपका, अलग हो गया। तो विराम संबंधी भी क्या होती है आपकी अशुद्धि होती है। नेक्स्ट जो अशुद्धि का प्रकार है दोस्तों आपका, वो है कारक संबंधी अशुद्धि। वाक्य के अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज है वो आपकी है कारक की। कारक का भी आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान रखना है। वाक्य में किसका ध्यान रखना है आपको, कारक का क्या रखना है, ध्यान रखना है। अब कारक कौन से होते हैं आपके, आठ कारक होते हैं। कर्ता ने कर्म को करण से, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से, से किस में आएगा आपका, अलग होने के भाव में, अपादान से संबंध काके की रारे री, संबंध काके की रा रे री अधिकरण में पर और संबोधन हे अरे। संबोधन क्या होता है आपका, हे अरे। अगर दोस्तों आपसे पूछ ले वाक्य में कोई बड़ा वाक्य आ जाए, वहां कारकों को व्यवस्थित करना है, तो कारक व्यवस्थित है, आठ कारक है। सबसे पहला कौन सा आएगा दोस्तों, अगर मान लो वाक्य की बात करते हैं तो वाक्य के अंदर सबसे पहला कौन सा आएगा, वाक्य में सबसे पहला आएगा आपका कौन सा कारक, संबोधन कारक। वाक्य में सबसे पहला कौन सा आएगा आपका, संबोधन कारक आएगा वाक्य की दृष्टि से। दूसरा कौन सा आएगा, जहां से वाक्य की शुरुआत होती है कर्ता, लेकिन कर्ता से पहले अगर संबंध कारक है, दूसरा क्या आएगा, मान लो संबोधन के बाद में क्या आएगा आपका, संबंध कारक। फिर क्या आएगा आपका, कर्ता कारक। फिर क्या आएगा आपका, कर्ता कारक। तो संबोधन आ गया, संबंध आ गया और क्या आ गया आपका, कर्ता। बाकी जो कारक है ना, उनका क्रम क्या होता है, नीचे से ऊपर की ओर। फिर आपका आएगा चार नंबर पर अधिकरण।
पांचवें पर आएगा आपका अपादान, संप्रदान, करण और आपका कर्म लास्ट में आएगा। कर्म कहां आता है आपका? लास्ट में। और इसके साथ क्या आती है आपकी? क्रिया आती है। तो वाक्य में अगर मान लो दो तीन कारक आ जाए कि राम डंडे से कुत्ते को मारता है, डंडे से राम कुत्ते को मारता है, या राम डंडे से कुत्ते को मारता है, तो कौन सा वाक्य सही है? इनको व्यवस्थित करने के लिए आपको इनकी जानकारी होनी चाहिए कि वाक्य में अगर संबोधन कारक है उसका पहले प्रयोग करेंगे। अगर मान लो कर्ता है और कर्ता का विस्तार दे रखा कि राहुल का भाई सोहन, तो राहुल का भाई शब्द है वो इस कर्ता से क्या आएगा आपका? पहले आएगा, है ना। राहुल का भाई सोहन छत पर, तो अधिकरण कारक किसके बाद में आएगा? कर्ता के बाद में आएगा, है ना। तो कहने का मतलब अगर सेंटेंस में आपको कर्म है व्यवस्थित करना है तो आपको इसी प्रकार से रखना है। सबसे पहले संबोधन, फिर आपका संबंध, फिर आपका कर्ता, अधिकरण, अपादान, संप्रदान, करण, और कर्म हमेशा लास्ट में आता है किसके पास? क्रिया के पास। अब सकर्मक क्रियाएं दो प्रकार की होती है, क्रियाओं में पढ़ा था आपका, एक तो आपका कौन सी कर्म दो होते हैं आपका डायरेक्ट और आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। जो प्रत्यक्ष कर्म होता है वो कहां होता है आपका? क्रिया के पास। जैसे अध्यापक छात्रों को भूगोल पढ़ाता है तो भूगोल क्या है आपका? कर्म। कहां आएगा? क्रिया के पास। तो अप्र, तो प्रत्यक्ष कर्म होता है वो क्या होता है? निर्जीव होता है। तो इनके बारे में कर्म क्रिया संबंधी भी आपको ध्यान रखना है कि पूर्वकालिक क्रिया में पहली क्रिया के साथ क्या आता है? कर। तो ये चीजें हमने क्रिया के साथ आपकी पढ़ ली थी। तो ये कुछ विशेषताएं हैं, यहां आ सकता है निम्न में से कौन सी विशेषता वाक्य से संबंधित है या नहीं। तो ये कुछ विशेषताएं हैं, आपको ये ध्यान रखना है कि वाक्य में कौन-कौन सी चीजें होनी चाहिए। आपकी आकांक्षा शेष नहीं रहनी चाहिए, योग्यता का भाव नहीं होना चाहिए, सन्निधि नहीं, सन्निधि होनी चाहिए, तात्पर्य, अन्वय, पदक्रम, सार्वभौमिकता, विराम चिन्ह, कारक चिन्ह। इसके अलावा पदक्रम में और भी आ गई आपकी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, वर्तनी, संधि, समा, ये सारे किसमें आ जाएंगे? आपके पद के अंदर आ जाएंगे। तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए क्या बनाना है आपको? वाक्य का निर्माण करना है। तो दोस्तों हम आगे बात करते हैं वाक्य के अंग। वाक्य के अंग, वाक्य के अंग। साथियों वाक्य के अंगों की बात करते हैं तो वाक्य के अंग कितने होते हैं आपके? दो होते हैं। वाक्य के दो अंग कौन-कौन से होते हैं साथियों? एक तो होता है आपका उद्देश्य। ये यहां से एग्जाम के लिए दोस्तों बेहद इंपॉर्टेंट है। ये जो फैक्चुअल तथ्य है वो आपका एग्जाम के लिए क्या है? आपका वेरी इंपॉर्टेंट है। वाक्य के दो अंग होते हैं, एक तो होता है आपका उद्देश्य, और दूसरा कौन सा होता है आपका विधेय। दोस्तों एक तो होता है आपका उद्देश्य और एक क्या कहलाता है आपका विधेय। तो वाक्य के कितने अंग होते हैं आपके? दो अंग होते हैं। एक तो होता है आपका उद्देश्य और एक क्या होता है आपका विधि। एग्जाम के अंदर जो यहां से प्रश्न आता है ना साथियों, वो क्या होता है? वो प्रश्न ये होता है एग्जाम के अंदर, कोई वाक्य दे दिया आपको, जैसे मान लो ऐसा आ गया, दिव्या दिव्या चाउमीन, दिव्या चाउमीन खा रही है, दिव्या चाउमीन खा रही है, ऐसा वाक्य आ गया। अब ऐसा पूछ ले, दिव्या चाउमीन खा रही है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? दिव्या चाउमीन खा रही है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? प्रश्न पूछ लिया, दिव्या चाउमीन खा रही है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? प्रश्न ऐसे आते हैं। अब चार ऑप्शन आ गए आपके सामने। नंबर वन आ गया दिव्या, नंबर टू आ गया चाउमीन, नंबर तीन आ गया खाना और चौथा आ गया चाउमीन खाना। प्रश्न है निम्न में से कौन सा उद्देश्य है? तो हम सोचते हैं कि जो हम काम करते हैं वो उद्देश्य होते हैं कि दिव्या कौन सा काम कर रही है, चाउमीन खाना, और हम क्या करके आ जाते हैं, चाउमीन खाना। नहीं दोस्तों, उद्देश्य क्या होगा आपका? दिव्या होगा। क्या होगा? दिव्या। देखो उद्देश्य है वो क्या होता है आपका? सब्जेक्ट होता है, कर्ता। कर्ता को ही क्या कहा जाता है आपका? उद्देश्य। और कर्ता कौन होता है? क्रिया को करने वाला। क्रिया को करने वाला क्या कहलाता है आपका? कर्ता कहलाता है। तो इस वाक्य के अंदर दिव्या है वो आपका क्या है? उद्देश्य है। इंग्लिश में कहते हैं इसको आपका सब्जेक्ट। क्या कहा जाता है आपका? सब्जेक्ट कहा जाता है। और विधेय क्या होता है? विधेय होता है दोस्तों उद्देश्य का उद्देश्य। विधेय क्या होता है? विधेय होता है आपका उद्देश्य का उद्देश्य। देखो इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? दिव्या। और दिव्या का उद्देश्य क्या है? चाउमीन खाना। तो उद्देश्य का उद्देश्य, यानी दिव्या का उद्देश्य क्या है? चाउमीन खाना। तो चाउमीन खा रही है, ये क्या हो जाएगा आपका? विधेय। और विधेय का मतलब क्या होता है? जो आपकी क्रिया होती है ना, ऑलमोस्ट क्रिया किसमें आती है आपकी? विधेय के अंदर। तो इस वाक्य में दिव्या है वो है आपका उद्देश्य, और चाउमीन खा रही है ये पूरा क्या हो जाएगा आपका? विधेय हो जाएगा। पूरा क्या है आपका? विधेय। तो दिव्या है वो आपके कर्ता है। दिव्या का उद्देश्य क्या है आपका? चाउमीन खाना। तो चाउमीन खा रही है ये आपका क्या बन जाएगा? विधेय बन जाएगा। दोस्तों अगर मान लो सेंटेंस बड़ा आ जाए तो क्या करोगे? ऐसे लिख दिया मैंने, पूजा आरती, सोनिया, मेनका और हिमांशी। पूजा, आरती, सोनिया, मेनका और हिमांशी गाने गा रही है, गाने गा रही है। इस वाक्य में पूछ लिया जाए आपको कि उद्देश्य क्या है दोस्तों, उद्देश्य क्या होता है आपका? कर्ता। अब उद्देश्य क्या है बताओ? पूजा है, आरती है, सोनिया है या हिमांशी। उद्देश्य क्या होता है? कर्ता। गाने गाने का काम कौन कर रही है दोस्तों? पूजा, आरती, सोनिया, मेनका और हिमांशी। दोस्तों ये संपूर्ण क्या है आपका? उद्देश्य है। उद्देश्य क्या होता है आपका? कर्ता होता है। और इनका उद्देश्य क्या है आपका? गाने गा रही है, ये आपका क्या हो जाएगा? विधेय हो जाएगा। तो किसी एक का जो होता है वो आपका कार्य करने वाला होता है आपका उद्देश्य, बाकी सभी क्या बन जाएगा आपका? विधेय बन जाएगा। तो कहने का मतलब आपका उद्देश्य क्या होता है? कर्ता। अगर मान लो सेंटेंस और बड़ा बनाना चाहो तो आप बना सकते हो। जैसे मैंने लिखा, शीला का भाई राहुल, शीला का भाई राहुल, शीला का भाई राहुल देशभक्ति गाने अधिक सुनता है। शीला का भाई राहुल देशभक्ति गाने अधिक सुनता है। शीला का भाई राहुल देशभक्ति गाने अधिक सुनता है। और ऐसा आ जाए इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? ऑप्शन में आ गया राहुल, शीला का भाई, शीला का भाई राहुल। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन के अंदर यहां उद्देश्य क्या होगा? राहुल होगा, क्योंकि देशभक्ति गाने सुनने का काम कौन कर रहा है? राहुल कर रहा है। राहुल कहेगा उद्देश्य। शीला का भाई है वो किसके लिए आया है? राहुल के लिए। राहुल यहां क्या है? उद्देश्य। और ये उद्देश्य के लिए आया है तो क्या बन जाएगा आपका उद्देश्य का विस्तार। क्या बन जाएगा आपका? उद्देश्य का विस्तार बन जाएगा। दोस्तों ये क्या है आपका उद्देश्य का विस्तार। राहुल क्या है आपका उद्देश्य। और सुनना बाकी पूरा का पूरा क्या हो गया आपका विधेय। बाकी पूरा क्या है आपका विधेय। अब इसकी बात करते हैं विधेय के अंदर क्या क्या है। विधेय में सुनना क्या है आपकी क्रिया।
क्या सुनता है? गाने। गाने क्या है आपका? कर्म। क्रिया और कर्म। दोस्तों गाने कैसे सुनता है? अधिक। अधिक क्या है आपका? इस क्रिया का विस्तार है। और गाने कैसे? देशभक्ति। देशभक्ति क्या है आपका? कर्म का विस्तार है। तो विस्तार हमेशा उससे पहले आता है, चाहे वो कर्ता का विस्तार हो, चाहे कर्म का हो, चाहे आपका क्रिया का हो। तो विस्तार हमेशा क्या आता है आपका? पहले आता है। तो कहने का मतलब वाक्य के दो अंग होते हैं। एग्जाम में पूछेंगे, या तो पूछेंगे आपको उद्देश्य, या पूछेंगे उद्देश्य का विस्तार। ये दो ही आने की संभावना क्या रहती है आपकी? ज्यादा रहती है ना। उद्देश्य चाहे कितना ही बड़ा हो, ऐसा नहीं कि शीला का भाई राहुल, ये पूरा उद्देश्य होगा। उद्देश्य केवल कितना होगा आपका? राहुल। सब्जेक्ट ही क्या होता है आपका? उद्देश्य। और इसके पहले आने वाला क्या हो जाएगा आपका? उद्देश्य का विस्तार हो जाएगा। तो वाक्य के अंग कितने होते हैं आपके? दो होते हैं। कौन कौन से? कर्ता, उद्देश्य और आपका विधेय होता है। इंग्लिश में कहते हैं आपका सब्जेक्ट और आपका प्रेडिकेट कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों आपका घटक, वाक्य के घटक। वाक्य के घटक की बात करते हैं। साथियों वाक्य के घटक की बात करते हैं तो कितने होते हैं आपके? दो होते हैं। कौन कौन से? एक तो होता है आपका अनिवार्य घटक। कौन से होते हैं आप? तो एक तो होते हैं आपके अनिवार्य घटक और एक होता है आपका ऐच्छिक घटक। वाक्य के घटकों की बात करते हैं साथियों तो एक तो क्या होगा आपका अनिवार्य घटक और दूसरा कौन सा होता है आपका ऐच्छिक घटक। अनिवार्य को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? अनिवार्य को कहते हैं आपका कंपलसरी। और अनिवार्य एक वन वर्ड भी है जिसका निवारण नहीं किया जा सके उसे क्या कहते हैं आपका अनिवार्य। जिसका निवारण नहीं किया जा सके उसे कहते हैं आपका अनिवार्य। दोस्तों ऐच्छिक जो शब्द है ना वो किससे बना है आपका? इच्छा में कौन सा प्रत्यय है आपका? इक प्रत्यय। तो इच्छा के अंदर आपका कौन सा प्रत्यय है आपका? इक प्रत्यय। तो मूल शब्द क्या है आपका? इच्छा। इच्छा में क्या लगा दो आपका? इक लगा दो तो क्या बन जाएगा आपका? ऐच्छिक बन जाएगा। तो इच्छा में एक लगाने से क्या बनता है आपका? ऐच्छिक बनता है। तो वाक्य के अंदर अनिवार्य जिसका निवारण नहीं कर सके, तो ऐसे कौन से घटक हैं जिनका आप चाहकर भी निवारण नहीं कर सकते, यानी जिनके बिना वाक्य की कल्पना नहीं की जा सकती, उसे कहते हैं आपके अनिवार्य घटक कहते हैं। तो ऑलमोस्ट ले सकते हो सेंटेंस के अंदर कर्ता प्लस क्रिया। किसी वाक्य को बनाते हो तो कम से कम आपको कर्ता और क्रिया ये दो तो चाहिए, इनके बिना वाक्य की संरचना नहीं बना सकते। जैसे आप छोटा वाक्य बनाते हो, हेमलता हंसती है, हेमलता हंसती है, तो हेमलता हंसती है, यहां हेमलता क्या है आपकी कर्ता, और हंसना क्या है आपकी क्रिया। हंसना क्या है आपकी क्रिया। तो किसी सेंटेंस को बनाने के लिए कर्ता और क्रिया तो आपको जरूरी है। तो ऐसे घटक हैं जिसके बिना वाक्य की कल्पना नहीं की जा सकती, तो कर्ता और क्रिया ये वाक्य के अनिवार्य घटक हैं। चाहो तो आप इसके साथ कर्म भी जोड़ सकते हो, जैसे आप हेमलता या हेमलता चाउमीन खाती है, तो हेमलता कर्ता हो गया, खाना क्रिया हो गई, चाउमीन क्या हो गया आपका कर्म हो गया। तो लेकिन बाकी और जोड़ सकते हो कि हेमलता सुबह से लेकर शाम तक घूमती रहती है। तो कर्ता और क्रिया ये तो आपके हैं अनिवार्य घटक, और इनमें से भी क्या है सबसे महत्वपूर्ण क्या होती है आपकी क्रिया होती है। तो कई बार कुछ क्रिया है वो अपने आप सेंटेंस का निर्माण कर देती है, जैसे खाना, खाना क्या है आपकी क्रिया, पीना, पीना क्या है क्रिया। क्योंकि क्रिया है वो स्वतः डिमांड कर लेती है किसकी, आपकी ऑब्जेक्ट की। जैसे मतलब पीती है, अब क्या पीती है, कुछ ना कुछ पीती होगी, वो आपका पानी पी सकती है, दूध पी सकती है, है ना। तो कहने का मतलब क्रिया है, मांग करती है। इनमें भी सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है आपका क्रिया होता है। एच के अंदर आप जोड़ सकते हो अन्य, इनके अलावा जैसे मान लो आपका क्रिया विशेषण है, कारक है, या अन्य कोई है। अगर आप अन्य कुछ जोड़ते हो ना, वो सारे क्या कहलाएंगे आपके ऐच्छिक कहलाएंगे। तो कर्ता और क्रिया दोनों क्या कहलाते हैं आपके अनिवार्य घटक होते हैं। और इसके अलावा जो कुछ है आपके अव्यय है, क्रिया विशेषण है, निपात है, संबोधन है, कारक है, अन्य है, वो सारे किस में आते हैं आपके वाक्य के अन्य घटकों के अंदर। तो साथियों हमने जो कुछ पढ़ा है उसको एक बार क्या कर लेते हैं आपका रिवाइज कर लेते हैं। क्या पढ़ा है हमने, पढ़ रहे थे आपका वाक्य। वाक्य किससे बना है दोस्तों, वाक में कौन सा प्रत्यय है आपका ये, और वाक का मतलब क्या होता है आपका वाणी। और पूर्णता, अभिव्यक्ति और व्याकरणिक आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है आपकी वाक्य होती है। और वाक्य के बारे में हमने बात की थी, भाषा के दो स्वरूप होते हैं, मौखिक और आपका लिखित। अलग अलग प्रश्न है, मौखिक, मूल, प्राथमिक, अस्थायी, उच्चारित। इस आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ध्वनि। लिखित, स्थायी, मानक और प्रामाणिक आधार पर वर्ण, अर्थ के आधार पर शब्द, और पूर्णता या अभिव्यक्ति की दृष्टि से क्या होते हैं आपके वाक्य होते हैं। वाक्य शब्दों या पदों का सार्थक समूह होता है, व्यवस्थित होना है। और इसके लिए पद किसे कहते हैं, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को क्या कहा जाता है, पद कहा जाता है। वाक्य के लिए क्या क्या जरूरी है दोस्तों, विशेषताएं हैं, आकांक्षा शेष नहीं रहनी चाहिए, योग्यता होनी चाहिए, सन्निधि होनी चाहिए, तात्पर्य, अन्वय, पदक्रम, सार्वभौमिकता, विराम चिन्ह, कारक, इन सभी की दृष्टि से वाक्य क्या होना चाहिए? आपका सुसंगत होना चाहिए। इसके अलावा वाक्य में है कारक है, उनका किस प्रकार से प्रयोग करना है। सबसे पहले संबोधन, फिर संबंध, फिर कर्ता, अधिकरण, अपादान, संप्रदान, करण और आपका कर्म। इस प्रकार से वाक्य में कारक क्या होने चाहिए? आपके व्यवस्थित होने चाहिए। वाक्य के मूलतः दो अंग होते हैं, एक तो आपका उद्देश्य और एक आपका विधेय। उद्देश्य बोलते हैं कर्ता को, और बाकी जो क्रिया होती है वो मूल किसके अंदर आती है? आपकी विधेय के अंदर। दोस्तों ये हमने सामान्य जानकारी पढ़ी है आपकी वाक्य की भूमिका के बारे में। वाक्य के कई प्रकार होते हैं, क्रियाओं के आधार पर, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर, काल के आधार पर। तो उन सभी वाक्यों के बारे में, काल के आधार पर कितने होते हैं, क्रियाओं में कितने होते हैं, उन सभी के बारे में हम नेक्स्ट क्लास के आपका चर्चा करेंगे। दोस्तों इसके बारे में आपको कुछ कोई आपका प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। क्लास कैसी लगी आपको अपनी राय जरूर दीजिए और क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।